बेहद शॉकिंग मामला जो है जम्मू कश्मीर के रियासी से सामने आ रहा है। मामला कुछ इस तरीके का है कि एक व्यक्ति को उम्र कैद की सज़ा दी गई है, यानी जब तक वो जिएगा, जब तक वो इस दुनिया में रहेगा, उसे सिर्फ और सिर्फ जेल की सलाखों के पीछे ज़िंदगी काटनी है, क्योंकि जो क्राइम उसकी तरफ से किया गया है, जो कत्ल उसने किए हैं, उसकी सज़ा शायद ये आजीवन कारावास जो है वो कम हो। इस व्यक्ति को इससे भी बड़ी सज़ा जो तो मिलनी चाहिए थी। आपको बता दें कि एक व्यक्ति ने अपनी बीवी का और अपने 10 साल के बच्चे का कत्ल कर दिया और कत्ल करने की वजह सिर्फ और सिर्फ उस व्यक्ति का शक था, जो कि अपनी बीवी पर वो लगातार शक करता था, क्योंकि उसे ये कहीं ना कहीं उसके मन में ये शक था कि उसकी बीवी का कहीं और जो है वो चक्कर चल रहा है, अफेयर है। इसी शक के चलते उसने अपना पूरा घर बर्बाद कर दिया और अपना पूरा परिवार जो है उसने तबाह कर दिया। मामला रियासी के माहौर ज़िले का है, जहां पे आपको बता दें कि व्यक्ति कुलदीप, उसने अपनी और अपने बीवी का और अपने 10 साल के बच्चे का बड़ी बेरहमी से कत्ल जो है वो कर दिया और उसके बाद भागने में कामयाब होने लगा। और जब वो भाग रहा था तो तब लोगों ने उसे देख लिया और कहीं ना कहीं उसके बाद पूरा इन्वेस्टिगेशन की गई, मामला जो था आगे बढ़ा और इस मामले पर अब पूरी तरीके से जो कार्रवाई की गई है, उस व्यक्ति को लाइफ टाइम imprisonment मिला है, यानी सज़ा जो है मिली है। यानी वो जब तक वो व्यक्ति जिंदा रहेगा जेल की सलाखों के पीछे, वो हमेशा ये याद रखेगा कि जो उसने किया है वो माफ़ करने वाली सज़ा नहीं थी और शायद उसकी ज़िंदगी फिर भी बख्श दी गई, लेकिन जो उसने किया वो बेहद ही क्राइम था और उस क्राइम की सज़ा मौत होती है, लेकिन फिर भी उसे आजीवन कारावास दिया गया। आपको बताते चले कि ये आ, मौत की सज़ा जो उसे मिली है, अपनी बीवी और 10 साल के बच्चे को मारने की मिली है और जीवन भर के लिए अब वो ये सोचेगा कि जो उसने किया था आखिर वो क्या था। हालांकि आपको बताते चलें कि ये मामला जो है रियासी के माहौर का है और वहीं पर वो जो व्यक्ति है जिसका नाम कुलदीप है, वो हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा में काम करता था। हालांकि वहां से उसे रोज रोज छुट्टी नहीं मिल सकती थी और और कहीं ना कहीं वो अपनी बीवी पर शक करता था, क्योंकि जब वो रोज़ वापस नहीं आ सकता तो अपनी बीवी से वो लगातार फ़ोन पे ये कहता था कि मैं घर पे नहीं हूँ तो तुम अपनी मर्ज़ी कर रही हो, तुम लोगों से बातें करती हो, तुम लोगों के साथ घूमते हो, जो कि उसकी शक जो था वो उसके कलेश का कारण बन गया और आए दिन उसके घर में झगड़े, बहसबाजी इसी मामले पर लेकर होती रहती थी। आपको बता दूं कि इनके परिवार में इनके दो बच्चे हैं, एक 10 साल का बेटा है और एक बेटी है। वहीं पर आपको बताते चले कि जब झगड़ा इतना ज़्यादा बढ़ गया तो उसके बाद कुलदीप की बीवी, जिसका नाम बताया जा रहा है शिव देवी है, शिव देवी अपने मायके चली गई, अपने माँ बाप के घर रहने लगी। वहीं पर कुलदीप ने बड़ी चाल बनाकर उसे बाहर बुलाया। प्रिंसिपल सेशन जज रियासी आर एन नटियाल द्वारा जो है वो लाइफ imprisonment दी गई है और ये मामला 10/3/2010 का है, जहां पर पुलिस स्टेशन माहौर को एक कंप्लेंट रिसीव्ड हुई और उस कंप्लेंट में बताया गया कि शिव देवी यानी कुलदीप की बीवी, उनका जो शव है वो शिकारगिरी गुरु दुपरी जो है वहां पर पड़ा हुआ है और वहीं उसके पास एक वेपन भी पड़ा हुआ है। पुलिस जब मौके पर पहुंची तो देखा वहां पर शिव देवी का शव पड़ा था, उसके साथ ही उसके बच्चे का भी शव पड़ा हुआ था। आपको बता दूं कि ये लगभग अगर देखा जाए वो वेपन के साथ जब वो।